हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। और IRFC आज के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टॉक इसलिए बन जाता है क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इस स्टॉक में जो रुकी हुई रैली थी वो आ तो गई है, लेकिन अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं कि प्री बजट और पोस्ट बजट, यानी कि बजट के अनाउंसमेंट से पहले ये शेयर कहाँ से कहाँ तक जा सकता है और आफ्टर बजट यहाँ पे जो मूवमेंट है वो कहाँ तक जा सकता है और क्या आपको सच में इस टाइम पे इस पर्टिकुलर स्टॉक में जो अपनी पोजीशन है वो बना लेनी चाहिए या फिर नहीं, इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। मैंने ऑलरेडी 2023 में कुछ अच्छे स्टॉक्स का पोर्टफोलियो आप कैसे बना सकते हो, कौन-कौन से स्टॉक्स आपको रखने चाहिए अपने पोर्टफोलियो में, उसकी वीडियो ऑलरेडी अभी अभी अपलोड कर दी है, जाके आप देख लो। आठ स्टॉक बताए हैं, उसमें आपको सारे डाइवर्सिफाइड सेक्टर देखने को मिल जाएंगे, सारा सीन आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो IRFC, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो फ्राइडे के दिन कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं था, लेकिन अच्छी बात यह है कि नेगेटिव क्लोजिंग आपको देखने को नहीं मिली थी। और करीबन करीबन अगर आप यहाँ पे देखोगे बत्तीस रुपये साठ पैसे की क्लोजिंग IRFC ने दी थी। कल से जब मार्केट ओपन होगा तो उसमें आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। कल यहाँ पे मार्केट चांसेस है कि एक अच्छे साइड पर ओपन होते हुए नजर आ जाए। पिछले अगर हम इसके छः महीने के ओवरऑल रिटर्न्स के बारे में बात करें तो पैंसठ सत्तर परसेंट के रिटर्न्स आपको यहाँ पे बनते हुए देखने को मिले हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रिटर्न्स माने जाते हैं। अब डायरेक्टली मैं पहले एक चीज़ आपको दिखा देता हूँ कि आखिर जो एनालिस्ट है वो क्या इस पे रिकमेंडेशन दे रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पैंतीस रुपये से सैंतीस रुपये, यानी कि thirty five to thirty seven rupees तक के टारगेट आपको एक दो ट्रेडिंग सेशन में ही देखने को मिल सकते हैं, ऐसा यहाँ पे जो ओवरऑल एनालिस्ट है उनके मानना है। यानी कि आपको ये जो नेक्स्ट वीक स्टार्ट होने वाला है कल से, उसमें आपको पैंतीस रुपये से सैंतीस रुपये तक ये शेयर जाते हुए नजर आ सकता है। उसके पीछे के बहुत सारे टेक्निकल फैक्टर्स हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और बजट के अनाउंसमेंट तो आपको पता ही है। फिर अगर हम देखें यहाँ पे तो दूसरे भी अगर हम मार्केट एक्सपर्ट के बारे में बात करें, अम्बरीश वलीगा, उन्होंने भी पैंतीस रुपये से छत्तीस रुपये के यहाँ पे बोला है कि यहाँ तक ये आपको टारगेट देखने को मिल सकते हैं। यानी कि शॉर्ट टर्म में तो बिल्कुल यहाँ पे अच्छा खासा बुलिश मूवमेंट दिखाई देता है। लेकिन सबसे अच्छी बात क्या है कि बजट सेंसिटिव स्टॉक अगर हम यहाँ पे देखें कि बजट के अनाउंसमेंट का जिस पर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा, उसमें अगर मैं बात करूं तो कुछ स्टॉक ऐसे हैं जिन पर डायरेक्टली इफेक्ट पड़ चुका है और आने वाले टाइम में पड़ने भी वाला है, जैसे कि IRFC, IRCON, RVNL, RailTel। ये कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिनमें अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी कुछ अनाउंसमेंट गवर्नमेंट ने किए हैं मॉडर्नाइजेशन को लेके, और अगर आप देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें और अनाउंस्ड हो चुकी हैं, जिसकी वजह से ये जो स्टॉक है बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड बन जाते हैं। अगर आप यहाँ पे देखो, this wholly owned subsidiary of the Indian Railways is an engineering and the construction company that specializes in major infrastructure sectors including railways, highway, bridges, flyover, tunnels, metro and railway electrification. तो ये सारी चीज़ों पे आपको देखने को मिलता है। अब मैं आपको ओवरऑल अगर एक चीज़ दिखाऊं तो इतना ज़्यादा हाईलाइटेड स्टॉक क्यों माना जाता है IRFC को, और हर कोई, चाहे आप इसमें रिटर्न्स नहीं भी आ रहे थे ना, तब भी अगर आप देखोगे तो किसी ने कंपनी के बारे में कोई भी बुराई नहीं की थी। क्योंकि अगर आप देखो तो फाइनेंशियल ट्रेंड यहाँ पे देखो, पिछले चार साल का ट्रेंड दिखाता हूँ, जिसमें स्टार्टिंग में अगर देखो तो कंपनी के पास प्रॉफिट बहुत कम था, लेकिन अगर एक चीज़ जो सबसे बेहतरीन है वो ये है कि कंपनी की ग्रोथ इतनी ज़्यादा ट्रिमेंडस है कि कहीं पे आपको कम होती हुई नज़र नहीं आ रहा है। इतनी बड़ी कंपनी है लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कॉन्टिन्यूस ट्रेंड देखने को मिल रहा है ग्रोथ में इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू और प्रॉफिटेबिलिटी तो पिछले चार साल में आपको तीन गुनी होती हुई नजर आई है। और कंपनी अगर आप देखोगे केवल छत्तीस लोग चलाते हैं, ये भी अभी बीच में एक बहुत हाईलाइटेड इंफॉर्मेशन निकल के आई थी। तो ये भी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि किस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर रहे हो। कुछ इसके फाइनेंशियल्स में आपको दिखाऊं कंपैरिजन करते हुए तो रेवेन्यू जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस क्वार्टर में इंक्रीज हुआ था वो पंद्रह परसेंट से बढ़ा था। नेट इनकम कंपनी की चौदह परसेंट से बढ़ी थी। अगर आप इसका ईपीएस अर्निंग पर शेयर देखोगे तो करीबन चौदह परसेंट से इंक्रीज हुआ था। यानी कि अगर आप एक ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो जहां से आपको ऑलरेडी ये तो पता है कि भाई जो कंपनी है उसमें मेरा पैसा डूबेगा नहीं, अगर ग्रो नहीं कर रहा है वो बात अलग है, लेकिन मेरे डूबने के चांसेस बहुत कम है, बहुत माइनर है, क्योंकि कंपनी इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है। और यहाँ से अगर हम प्रोजेक्ट्स की बात करें, फ्यूचर विजन के बारे में बात करें, तो वहाँ भी एक परसेंट भी कमी नज़र नहीं आती है। यानी कि कंपनी के पास काम की कमी तो बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ से अगर आप देखो तो इतनी सारी वंदे भारत ट्रेन्स और रेलवे का मॉडर्नाइजेशन, फिर अगर हम बात करें तो बहुत सारी मिनी ट्रेन्स की भी बात हो रही है। इन सारी चीज़ों को कलेक्टिवली अगर हम देखें, जो फाइनेंसिंग वाला मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ कि IRFC ही करने वाली है, तो कंपनी के पास कहीं से भी आ, अगर हम बात करें तो एक रुपए का भी ऐसा नहीं है कि इनके पास बिजनेस नहीं है, बहुत बड़ा बिजनेस है फ्यूचर के लिए। और यहाँ से आने वाले पाँच साल, मैं बस आपको पाँच साल की बात कर रहा हूँ, आने वाले पाँच साल तक कंपनी के पास काम की कमी नहीं होने वाली। तो जब आपको इन सारी चीज़ों के बारे में ऑलरेडी पता है तो फिर कोई भी दिक्कत मेरे ख्याल से तो नहीं होनी चाहिए।
साथ के साथ एक और बड़ी खबर दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देखो IRFC ने, अकेले IRFC ने अगर हम बात करें 903 करोड़ का डिविडेंड पे किया है गवर्नमेंट को। कितनी फ़ायदेमंद कंपनी है, चाहे हम यहाँ पे बात करें ओवरऑल या फिर सरकार के लिए। अकेले IRFC ने 903 करोड़ का डिविडेंड पे किया है। यहाँ पे आप देखो central government has received 903 crore and 78 crore from the Indian Railway Finance Corporation and RETES यानी रिट्स लिमिटेड ने। इन दोनों कंपनी ने 903 करोड़ और अठहत्तर, 78 करोड़ का डिविडेंड यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को पे किया है। बहुत बड़ी बात निकल के आती है। दीपम यानी कि department of investment and public asset management ने इस चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया। तो एक कंपनी जो कि प्रॉफिट तो जनरेट कर ही रही है, साथ के साथ इतना बड़ा डिविडेंड पे कर रही है, जिसमें से अगर हम डिविडेंड बात करें कि शेयर होल्डर को कितना मिल रहा है तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। नवंबर मंथ में ही यहाँ पे 80 पैसे का डिविडेंड दिया था। उससे पहले अगर आप देखोगे तो 2022 में आपको सितंबर में भी मिला था 0.63 का। उससे पहले भी आपको डिविडेंड मिलते रहे हैं, यानी कि डिविडेंड आपको यहाँ पे कंपनी देती है अपने शेयर के प्राइस के हिसाब से। अगर आप देखोगे तो वो अच्छा है, लेकिन अगर आप वैसे देख रहे हो तो आपको कम जरूर लग रहा होगा, लेकिन शेयर के प्राइस के अकॉर्डिंग परसेंटेज में कैलकुलेट करोगे तो काफ़ी अच्छा है। क्योंकि इन्फोसिस जो आपको पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये का शेयर नज़र आता है, वो आपको बारह तेरह रुपये का डिविडेंड दे रहा है तो आपको अच्छा लग रहा है। लेकिन ये बीस बाईस रुपये का शेयर था जब उस टाइम पर एक रुपये का डिविडेंड, तो मेरे ख्याल से तो कहीं भी कोई दिक्कत नज़र नहीं आती है। और आफ्टर बजट तो बहुत बड़ा धमाका इस पर्टिकुलर स्टॉक में होने वाला है। मैंने आपको टारगेट बता दिए, फ्यूचर विजन बता दिया, इसके ओवरऑल वैल्यूएशन बता दी, फंडामेंटल्स बता दी। मेरे ख्याल से अब इस वीडियो में बताने लायक कुछ ज़्यादा बचा नहीं है। बाकी आप अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में जरूर पूछ सकते हो। I will try to give you the answer instantly. तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।